एक तरफ भोजपुरी इंडस्ट्री के सारे सिंगर, नए पुराने जितने भी सिंगर हैं सारे सिंगर, और एक तरफ सिर्फ एक अकेली antara singh priyanka। अगर इन सारे सिंगरों के सारे गाने अगर जोड़ भी दिए जाए ना, तो भी antara singh priyanka के साढ़े चार किलो गाने ज़्यादा ही निकलेंगे। हाँ जी, तो क्या हाल है? ठीक है आ, दोस्तों आज हम बात करेंगे हमारी ड्रीम गर्ल antara singh priyanka के बारे में। वैसे ये कोई रोस्ट वीडियो नहीं है। आ, मुझे लगता है ना कि भोजपुरी इंडस्ट्री में सबसे हार्ड वर्किंग सिंगर कोई है तो वो antara singh priyanka है, क्योंकि आप खुद भी देखे होंगे आप कि किसी भी सिंगर का हफ्ते में एक गाना रिलीज होता है या फिर कोई ज़्यादा गा दिया तो दो हो जाता है, ठीक है। लेकिन antara singh priyanka का कोई एक ऐसा दिन बताओ, कोई एक ऐसा महीना बताओ जिस दिन उनका गाना किसी न किसी के साथ रिलीज़ नहीं होता है। ज़रूर होता है, या तो वो खुद अकेले ही गा लेती हैं या फिर किसी नए पुराने सिंगर के साथ उनका गाना रिलीज होता है। तो सबसे हार्ड वर्किंग अगर कोई सिंगर भोजपुरी में है तो मैं यही मानता हूँ कि वो antara singh priyanka है। हाँ, थोड़े बहुत अश्लील गाती हैं, बट आपने देखा अच्छे गाने भी वो गाती हैं, क्योंकि जो अगर मान लीजिए खेसारी लाल कोई गाना गा रहे हैं और उनके साथ antara singh priyanka अगर do it कर रही हैं, तो अगर खेसारी लाल को आप कह रहे हैं कि हाँ वो अच्छा गाना गाते हैं, तो क्या antara singh priyanka उनके साथ में do it कर रही हैं तो अच्छा गाना नहीं गाती हैं? जो नए सिंगर होते हैं या फिर कोई ऐसा सिंगर जिसका काम ही गंदगी फैलाना है, तो उसके साथ जब वो गाती हैं तो थोड़ा अश्लील हो जाता है, बट वहाँ पर भी उनकी मजबूरी है, करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या, वो तो गाना ही पड़ेगा क्योंकि गाना तो कोई और लिख करके दे रहा है। बट वो मना कर सकती हैं वो, लेकिन वो मना नहीं करती, पता नहीं क्यों। मुझे लगता है ना वो किसी को नाराज़ नहीं करना चाहती हैं, ठीक है। अब अक्सर आपने देखा होगा ना कि कोई भी सिंगर जब थोड़ा ऊंचे लेवल पे आ जाता है, थोड़ा बड़ा हो जाता है ना, तो वो अपने से छोटे सिंगरों के साथ गाना नहीं गाता है। लेकिन antara singh priyanka के अंदर ऐसी बात नहीं है। मैं ये बात पहले भी कर चुका हूँ एक रोस्ट वीडियो में, लेकिन आज प्रॉपर उन्हीं के ऊपर वीडियो बनाएंगे कि उनके अंदर क्या अच्छी बातें हैं, क्या बुरी बातें हैं। तो वो जितने भी नए सिंगर, अगर आप एक नए सिंगर हैं, आप पहला गाना अगर आप अपना रिकॉर्ड करवाने जा रहे हैं और उस गाने के लिए अगर do it करने के लिए आप antara singh priyanka को अप्रोच कीजिए, वो कभी भी मना नहीं करेंगे, ठीक है ना। वो किसी, क्योंकि वो किसी को नाराज़ नहीं करना चाहती, बहुत ही हंसमुख सिंगर है वो, ठीक है। हाँ, तो मैं यही बात करने के लिए आया हूँ कि जो भोजपुरी इंडस्ट्री है, अगर उसमें कोई भी गाना रिलीज होता है जिसमें आ, मेल और फीमेल दोनों सिंगर एक साथ do it करके अगर गाना गाते हैं, तो जब वो गाना रिलीज होता है तो आपने अक्सर देखा होगा, किसी के भी मुंह से आप सुनेंगे तो खेसारी लाल का गाना आया है, पवन सिंह का गाना आया है, समर सिंह का गाना आया है, अंकुश राजा का गाना आया है, रितेश पांडे का गाना आया है, सबका नाम नहीं ले सकता मैं।
तो ओनली मेल सिंगरों के नाम से ही इस गाने को जाना जाता है, फीमेल सिंगरों के नाम से क्यों नहीं जाना जाता गाना? आपने पोस्टर भी अगर कहीं देखा होगा ना तो उसमें मेल सिंगर का नाम बड़े लेटर में सबसे ऊपर लिखा जाता है, वहीं पर फीमेल सिंगर का नाम सबसे नीचे छोटे से लेटर में लिख दिया जाता है। मुझे लगता है कि ऐसा नहीं होना चाहिए, या तो दोनों का नाम अगल बगल में बराबर लिखो ना, छोटा बड़ा करने की क्या ज़रूरत है। आप देखेंगे किसी भी गाने में आ, मेल सिंगर से ज़्यादा फीमेल सिंगर की मेहनत होती है। आप कभी भी गाने को ध्यान से सुनिएगा तो आपको पता चलेगा कि कोई भी गाना जो होता है ना, अक्सर भोजपुरी में जो मुखड़ा होता है आ, उसका जो सबसे आसान लाइन होता है यानी लास्ट में, वो मेल सिंगर को मिलता है, और जो कठिन लाइनें होती है वो फीमेल सिंगर को मिलता है। कोई भी गाना स्टार्ट कौन करता है? फीमेल सिंगर।
बाड़े पगले तू मजनुआ ससुरो में अइले रे जनुआ।
दो गाने फीमेल सिंगर ने गाया, दोनों ही लाइनें जो होती है नई होती है। बाद में मेल सिंगर अगर दो लाइन गाता है तो उसमें से एक लाइन थोड़ी नहीं होती है, और एक लाइन वही होता है जो गाने में बार बार दोहराया जाता है, यानी कि मुखड़ा। तो पॉइंट किसको ज़्यादा मिलना चाहिए? फीमेल सिंगर को। उसके बाद जब अंतरा गाने की बारी आती है, अंतरा यानी antara singh priyanka नहीं, अंतरा यानी कि गाने में एक मुखड़ा होता है जो बार बार गाया जाता है और उसके बाद अंतरा होता है, उसके बाद का जो लाइन होती है। तो अंतरा जब गाया जाता है तो आप देखे होंगे कि अंतरा भी सबसे पहले फीमेल सिंगर स्टार्ट करती है, वो दो लाइन गाती है, फिर मेल सिंगर दो लाइन गाता है, ठीक है, दोनों के पास एक एक पॉइंट हो गए। उसके बाद फिर एक लाइन वो फीमेल सिंगर गाती है,
ओ घरी रही नहीं दांतल दांतल। अरे जो न रे मटी लगना।
उसके बाद की जो एक लाइन होती है वो शुरू से लेकर लास्ट तक उस लाइन को दोहराया जाता है, तो वो लाइन आसान होता है। तो यहाँ पर भी एक पॉइंट फीमेल सिंगर को मिलता है, ठीक है।
अरे भाग यहाँ से बेंगो।
तो कुल मिलाकर के मैं ये कहना चाहता हूँ कि जितना ज़्यादा क्या अटेंशन मेल सिंगरों को मिलता है उतना फीमेल सिंगरों को क्यों नहीं मिलता है? मिलना चाहिए। अब कुछ लोग ये कहेंगे कि नहीं आ, वो बड़ा स्टार है, ठीक है, इनको भी आप बड़ा स्टार बना ही सकते हो ना, है? मेहनत के हिसाब से अगर देखा जाए तो वो जितना मेहनत कर रहे हैं ये भी इतना ही मेहनत करेंगी, तो इनको भी तो आप बड़ा स्टार बना सकते हो ना। अक्सर आपने देखा होगा भोजपुरी इंडस्ट्री में कि जो इस वक्त के जो बड़े सिंगर हैं वो उसमें से कुछ लोग पहले अश्लील गाने थोड़े बहुत गाते थे, आज बहुत कम हो गया है, वो लोग कम अश्लील गाते हैं, ज़्यादा नहीं गाते हैं, लेकिन गाते ज़रूर हैं, तो कम हो गया है। तो ये भी एक तरीका हो सकता है ना कि अगर फीमेल सिंगर जो अश्लील गाने गाती हैं, यानी कि antara singh priyanka है और भी बहुत सारे सिंगर हैं, तो अगर वही वो पॉपुलैरिटी अगर उनको दी जाए फीमेल सिंगर को, तो हो ये भी एक तरीका हो सकता है ना अश्लील कम करने के। अगर वो भी उनका भी ज़्यादा नाम हो जाएगा तो फिर वो भी नहीं चाहेंगे कि मेरा नाम ख़राब हो, तो वो भी पीछे मुड़ कर नहीं देखना चाहेंगे गंदगी की तरफ, ठीक है। तो ये भी एक तरीका हो सकता है अश्लीलता को कम करने का, ठीक है। तो मैं यही चाहता हूँ कि आप लोग जितना अटेंशन मेल सिंगरों को देते हैं ना, उतना ही आप फीमेल सिंगरों से भी प्यार करें ना। क्या दिक्कत क्या है आपको, हैं? और एक बात की मुझे जहाँ तक लगता है कि मुझे ऐसा लगता है अभी तक antara singh priyanka ने कितने गाने गाए हैं मुझे नहीं पता है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि भोजपुरी में इस वक्त इस वक्त आ, सबसे ज़्यादा अगर किसी के पास गाना गाने का लेवल होगा तो मेरे ख्याल से antara singh priyanka के ही पास होगा। क्योंकि देखिए अगर मान लीजिए भोजपुरी के दस मेल सिंगर दस मेल सिंगर हफ्ते में अगर एक गाना गाते हैं तो हफ्ते में कितना गाना हो गया, दस गाना हो गया, यानी कि सबके नाम पर एक एक गाना। लेकिन अगर आप ध्यान देंगे तो आपको पता चलेगा उसमें से सात सिंगरों के साथ में antara singh priyanka नहीं do it किया है, ठीक है ना। तो सबके हक में एक एक गाना आया, लेकिन antara singh priyanka के पास कितना गाना आया, सात गाना। और उसके बीच में वो खुद का अपना भी एक गाना पेश, सॉरी अपना भी एक गाना वो डाल देती हैं।
कमाल किया रे साला होली में कोली में बोला के।
क्या खाती क्या है यार वो, इतनी मेहनत कैसे करती हैं? हम एक वीडियो बनाने के लिए एक एक हफ्ता निकल जाता है। तो अगर वो ज़्यादा गाना गा रही हैं तो उनका ट्रैवलिंग भी ज़्यादा होता होगा, क्योंकि सारे गाने एक ही स्टूडियो में तो रिकॉर्ड होते नहीं होंगे, है ना। कोई फला स्टूडियो में रिकॉर्ड हुआ, कोई धमाका स्टूडियो में रिकॉर्ड हुआ, तो यहाँ पर एक गाना रिकॉर्ड की, उसके बाद फिर गाड़ी में बैठो, फिर भागो फलाना स्टूडियो में, वहाँ जाके गाना रिकॉर्ड कराओ, फिर गाड़ी में बैठो, फिर भागो। तो वाकई में मुझे लगता है कि वो बहुत मेहनत करती हैं। इंसान तो थक जाए यार इतनी मेहनत करके, हैं। तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि antara singh priyanka जितना हार्ड वर्किंग है, वो जितनी मेहनत करती हैं ना, उतना अटेंशन उन्हें नहीं मिल रहा है, मिलना चाहिए। मैं भी आपको मिलता हूँ कल नए रोस्ट वीडियो के साथ मेन चैनल पर। अंतरा जी भी हैं उसमें, हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, क्या पसंद आएगा इसमें कहा ही मैंने क्या, खैर अगर आप चाहें तो लाइक कर सकते हैं, हैं। मिलते हैं कल नए रोस्ट वीडियो के साथ मेन चैनल पे, हाँ। तब तक के लिए बाय।